स्वागत है दोस्तों ITI Technical Course में। दोस्तों आज बात करेंगे कि एक ceiling fan में हमें common wire को कैसे पता करें और एक ceiling fan में कैपेसिटर को कैसे कनेक्ट किया जाता है और कहाँ पे कनेक्ट किया जाता है, सारी बातें हमें सीखनी है। यदि कैपेसिटर सही से कनेक्ट नहीं है तो क्या कंडीशन हो सकती है और सही कंडीशन में क्या होती है, सभी यही बात करेंगे। दोस्तों जो common wire होता है तो common wire के लिए जो हमारी एक Starting Winding और Running Winding दो बाइंडिंग होती है इस मोटर के रोटर पर, दोनों बाइंडिंग के एक एक सिरा को एक करके, दोनों सिरों को एक करके एक common wire बनाया जाता है और जो दो पॉइंट निकलते हैं तो वो मेन वायर होता है, अलग-अलग पॉइंट के लिए बनाए जाते हैं, उसी में कैपेसिटर कनेक्ट किया जाता है। अब आपको हम एक टेस्ट लैंप सीरीज के माध्यम से बताएंगे कि पहले तो अपन टेस्ट सीरीज लैंप के माध्यम से सीखेंगे कि common wire है कौन इसमें से। टेस्ट लैंप सीरीज आप लोग बनाना सीख गए हो, नहीं सीखे हो तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दी गई है, आप लोग देख लेना कैसे बनाया जाता है। अब हम ये पता करेंगे इस बल्ब के माध्यम से कोई भी दो पॉइंट में हम इस बल्ब के माध्यम से टेस्ट करेंगे कि बल्ब कैसे ग्लो कर रहा है। देखिए जैसे रेड वायर और ब्लैक वायर पे टच किए तो बल्ब प्रकाश दिया और ब्लू वायर में भी प्रकाश दिया, दोनों में सेम दिया, बट जो हम ब्लू और ब्लैक में जब सप्लाई दिए तो बहुत स्लो जल रहा है। तो इससे ये पता चलता है कि ये दोनों वायर एक हैं और जो रेड वाला वायर है तो दूसरा है, यानी हमें ये पता चला कि जो रेड वाला वायर है तो वही कॉमन है जिसमें से सप्लाई टच करने पर ज़्यादा ग्लो कर रहा हमारा बल्ब। यदि उसमें कम करता तो हमें ये पता होता कि वो मेन वायर है, common wire नहीं है। अब जो common wire है तो उसमें हमें कैपेसिटर नहीं लगाना है, common wire में सीधे हमें सप्लाई देना है, कैपेसिटर हमें दूसरे में लगाना है। तो अभी मैं एक आपको एग्जांपल के तौर पर गलत कनेक्शन करा के बता रहा हूँ करके कि यदि हम रेड वायर में रेड वायर और ब्लू वायर में सप्लाई देते हैं कैपेसिटर के माध्यम से और ब्लैक में मेन सप्लाई देते हैं, तो इस कंडीशन में क्या हो सकता है कि हमारा जो मोटर है तो ओनली कोई भी एक दिशा में रन करेगी जब हम उसमें से सप्लाई को टच करेंगे। देखिए जब हम इसको सप्लाई से टच करें तो उधर घूम रही है, जब हम इस वाले वायर पे, इस वाले पॉइंट पे सप्लाई दे रहे हैं तो हमारा लैंप जल रहा है, यानी हमारा मोटर केवल एक ही दिशा में रन कर रहा है जब हम उल्टा कनेक्शन दिए हैं। अब मैं ब्लू और रेड में सप्लाई कैपेसिटर को कनेक्ट करके रेड और ब्लू पे सप्लाई देते हैं, देखिए तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हमारी जो मोटर है नहीं चल रही है और ब्लैक और ब्लू पे टच करने पर मोटर इस दिशा पे गति कर रही है। तो इस कंडीशन में क्या होना चाहिए कि हमारा अभी भी कनेक्शन गलत है। जब हमारा कनेक्शन सही हो जाएगा, common wire को पता चल जाएगा, आइडेंटिफाई हो जाएगा, तो उस कंडीशन में हमारा मोटर सही दिशा में घूमने का कोशिश करेगा और दोनों दिशाओं में घूमेगा। अब देखिए क्या हुआ कि मैंने अभी इस टच में किया तो उधर मोटर घूमा, जब इधर टच किया तो इधर भी मोटर घूमा, तो यानी हमें ये पता चल गया कि हमारा जो common wire है तो एक्चुअल पे रेड वाला वायर ही है।
Common wire सही है तो मोटर दोनों दिशाओं में घूर्णन गति करता है। अब हम मल्टीमीटर के माध्यम से आपको चेक करके बाइंडिंग के रेजिस्टेंस के माध्यम से बता देते हैं कि इस बाइंडिंग के रेजिस्टेंस से हमें कैसे मेजर करना है। अब हम एक पॉइंट जो मल्टीमीटर का लीड है तो कोई भी एक वायर पे टच करेंगे, दूसरा पॉइंट कोई एक वायर पे। जैसे अभी मैं रेड वाले और ब्लैक वाले को लिया हूँ तो एक सौ निन्यानवे ओम आ रहा है। जब हम रेड और ब्लू में लिए तो एक सौ छियासठ आ रहा है, यानी उसी के आसपास आ रहा है रेड वाले के साथ जब मैं वो चेक किया तो। जब इसके साथ चेक किए तो इसमें और ज़्यादा आ रहा है, इसमें तीन सौ चौंसठ आ रहा है, उसमें एक सौ के आसपास आ रहा था, डेढ़ सौ के आसपास, इसमें तीन सौ हुआ। तो इससे ये पता चला कि ये जो हमारे ब्लू वाला वायर है और ब्लैक वाला वायर है, इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। जो कॉमन वायर है उसका रेजिस्टेंस कम है, क्योंकि शॉर्ट सर्किट का रेजिस्टेंस कम होता है, ओपन सर्किट का ज़्यादा होता है। तो कॉमन जो वायर बनाया जाता है शॉर्ट सर्किट के माध्यम से नहीं, दोनों बाइंडिंग को एक कर देते हैं, जिसके कारण ये इसका रेजिस्टेंस कम है। तो ये दोनों बाइंडिंग अलग-अलग होने के कारण दोनों को अलग-अलग रेजिस्टेंस हाई फाई बता रहा है। देख लीजिए, एक बार और टच करा के दिखा देते हैं। ये देखिए, यहाँ पे एक सौ अंठानवे, एक सौ निन्यानवे, दो सौ के आसपास बता रहा है रेड और ब्लैक वायर के साथ रेजिस्टेंस। ब्लू के साथ भी एक सौ साठ पैंसठ के आसपास बता रहा है रेजिस्टेंस। तो ये कंफर्म हो गया कि हमारा जो रेड वाला है तो वही कॉमन वायर है। यानी कि मल्टीमीटर से भी आप चेक कर सकते हो सिंपली कि रेजिस्टेंस के माध्यम से कॉमन वायर और लैंप के माध्यम से भी चेक कर सकते हो। लैंप के माध्यम से चेक करोगे तो ज़्यादा ग्लो करेगा, प्रकाश देगा, और मल्टीमीटर के माध्यम से चेक करोगे तो कम रेजिस्टेंस बताएगा। तो ये दो कंडीशन है जो आप चेक कर सकते हो, कॉमन वायर को फाइंड कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो किसी भी मोटर पे, सीलिंग मोटर हो या कूलर की मोटर हो, तो इसी तरह कॉमन वायर का यूज किया जाता है। अब कॉमन वायर जो होता है तो एक्चुअल में कॉमन वायर में मेन कोई भी एक पॉइंट की सप्लाई दी जाती है, और कैपेसिटर जो होते हैं ब्लैक वाले और ब्लू वाले, कोई भी दो वायर में से दोनों में हमें लगाना है। देख लीजिए, मैं ब्लैक और ब्लू में लगा दिया हूँ और रेड वाला को हम अलग रख दिए हैं। अब इस ब्लैक वाले और ब्लू वाले में किसी में एक सप्लाई देंगे और उधर रेड वाले में कोई भी एक पॉइंट सप्लाई देंगे तो हमारा मोटर घूमेगा। अब हम मोटर की डायरेक्शन आसानी से चेंज कर सकते हैं। यदि हमें उल्टा घुमाना है तो ब्लैक में देंगे, सीधा घुमाना है तो हम ब्लू में देंगे। तो कॉमन वायर सही कनेक्ट करने का माध्यम यही है, सही तरीका यही है। इससे देखिए दोनों साइड हमारा मोटर रन करेगा। अब मैं टच करा के दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा मोटर उधर घूमा। जब मैं इस वाले वायर पे और इस वाले वायर पे टच किया तो हमारा मोटर इधर घूमा, यानी हमारा मोटर दोनों दिशाओं में घूर्णन गति करने लगा। और ऐसे ही होना चाहिए। तो आप, आप लोग यहाँ पे टेप लगा सकते हो और रेड वाले वायर पे कोई भी एक सप्लाई दे सकते हो और कोई भी इधर एक।